हम महिलाएँ अपने काम को जल्दी निपटाने के चक्कर में ज़्यादा सामान ना फैले उनके चक्कर में कुछ बेकार चीज़ें होती हैं जिन्हें हम बहुत ही जल्दी डिस्कार्ड कर देती हैं। बट आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे ही hacks लेके आई हूँ जिन चीज़ों को फेंकने से पहले आप उन्हें दोबारा रीयूज़ कर सकती हैं, बस छोटी सी टिप्स एंड tricks के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो।
तो मेरी सबसे पहली टिप्स है दोस्तों हैंड बैग को लेकर। अक्सर हम क्या करते हैं कि अगर हैंड बैग की जिप ख़राब हो गई तो हम उसे फेंक देते हैं। तो आप बोलते हैं कि यार किसी काम का नहीं है, या हैंड बैग में जो उसकी जिप है वो अटकने लग जाती है तो हम उसको यूज़लेस समझ के फेंक लेते हैं। तो ये चीज़ आप ना करें, बस जब भी आपकी हैंड बैग की जिप अटके तो वहाँ पे आप थोड़ा सा वैसलीन लगा लीजिए। और वैसलीन लगाने के बाद जब आप जिप को ओपन या बंद करेंगी तो वो ईज़िली हो जाएगी। आप यहाँ पे वैक्स का यूज़ भी कर सकते हैं, कैंडल का यूज़ कर सकते हैं। और मैं तो क्या करती हूँ, ज़्यादातर हैंड बैग्स में टाइम टू टाइम जिप के ऊपर वैसलीन लगाती रहती हूँ। तो उससे कभी भी आपकी जिप एक तो जंक नहीं लगेगा, वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो कोशिश ये करेगा कि जो भी आपके हैंड बैग्स हैं, कपड़े हैं, उन पे टाइम टू टाइम आप वैसलीन या वैक्स लगाते रहें। तो इससे इनकी सेल्फ़ लाइफ काफ़ी बढ़ जाती है। हैंड बैग हों या कपड़े हों या जो ट्रैवल बैग्स हों, उनमें आप वैसलीन या वैक्स लगाकर ही उन्हें स्टोर करके रखा करें। तो मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों नोट को लेकर। अक्सर हम ऐसा नोट बाँध देते हैं ना कि वो खुलने का नाम ही नहीं लेता और हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और उसे हम काट देते हैं। तो इसके लिए आपको इस तरीके की हेयर की साइड पिंस आती है, वो आपको लेनी है और उसको आपको इसके अंदर टक इन करना है। जब आप उसके अंदर इसको डालेंगे और हल्का सा आप प्रेस करेंगे तो आपको खुद रियलाइज़ होगा कि जो नोट है वो ईज़िली ओपन हो जाएगी। तो बस थोड़ा सा आपको एफर्ट यहाँ पे लगाना है, उसको काटने की बजाय, उसको फेंकने की बजाय थोड़ा सा आप अपने माइंड का यूज़ करेंगे तो वो काम और आसानी से हो जाएगा और आपकी जो चीज़ें हैं वो वेस्ट भी नहीं होंगी। तो ये देखिए, बस एक हेयर क्लिप से ये पूरा जो नोट है वो आराम से खुल चुका है। तो आप भी नेक्स्ट टाइम इस वाले टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। नेक्स्ट मेरी जो टिप है दोस्तों, अक्सर जो फ्रिज मैट होते हैं वो इस तरीके से खिसकने लगते हैं। जब भी हम बर्तन निकालते हैं तो वो बार बार नीचे आ जाते हैं।
तो इन सबसे बचने के लिए बस आपको करना क्या है, जो भी आपके फ्रिज मैट है वहाँ पे साइड से आप सेलो टेप लगा लीजिए। तो जब आप इसमें सेलो टेप लगाएँगे तो वो इजीली इसमें चिपक जाएगा, तो ये खिसकेंगे बिल्कुल भी नहीं। और बाद में तो ये इजीली रिमूव हो जाते हैं, इनके कोई स्पॉट्स वगैरह भी नहीं छूटते। नॉर्मल वाला सेलो टेप आप यहाँ पे लीजिए। और ये देखिए जो मैट है वो बिल्कुल एकदम फिक्स हो चुकी है।
तो नेक्स्ट मेरी टिप है, अक्सर हम लेमन का यूज़ करने के बाद जो उनके छिलके होते हैं सब फेंक देते हैं। मतलब हमें लगता है कि अब क्या करना, फटाफट नींबू पानी बनाया उसको फेंक दिया, बट इन्हें ना आप स्टोर करके रख सकती हैं फ्रिज में, ये बहुत काम आते हैं। लाइक आपके घर में पीतल कॉपर के बर्तन होते हैं, बस उसमें थोड़ा सा आप नमक ऐड कर लीजिए और नींबू के खाली छिलके की मदद से आप इन्हें अच्छे से रब कर लीजिए। तो आप देखेंगे आपके जो बर्तन है वो भी क्लीन हो जाएंगे और जो नींबू के छिलके आप फेंक रही थी वो भी रीयूज़ हो जाएंगे। तो इस तरीके से छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इन्हें आप अपने टैप्स को क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकती हैं। जो फ्रिज में बैड स्मेल आता है वहाँ पे आप यूज़ कर सकती हैं लेमन को। तो लेमन के पील को आप कई तरीके से यूज़ करती हैं। तो फेंकने से पहले थोड़ा सा उसको रीयूज़ करने की कोशिश कीजिए और फिर फेंक लीजिए। और ये देखिए यहाँ पे जो मेरा बर्तन है वो भी कितने अच्छे से साफ़ हो चुका है, क्लीन हो चुका है। और इससे दोनों काम हो जाते हैं आपके, एक तो आपकी सफाई भी हो जाती है, दूसरा चीज़ों का रीयूज़ भी हो जाता है। तो आप भी चाहती होंगी कि आपका जो वार्डरोब है, मतलब जब आप उसे ओपन करें उसमें बहुत ही अच्छी खुशबू और फ्रेगनेंस आए। ये आपके घर में कहीं पे भी बहुत ज़्यादा बैड स्मेल आती है तो ये वार्डरोब आप खुशबूदार चाहती हैं, तो इसका एक सिंपल सा हैक ये है कि बस आपको लेना है सैनिटरी नैपकिन, आपके पास होते ही हैं, उसको ले लीजिए, उसको कट कर लीजिए और उसमें कोई सा भी एसेंशियल ऑयल आप ऐड कर लीजिए। आप यहाँ पे एसेंशियल ऑयल ले सकती हैं, परफ्यूम ले सकती हैं, बस उसको आपको ले लेना है और पीछे से जो उसका स्टिकर होता है उसे रिमूव करके अपने कहीं पे भी वार्डरोब में इस तरीके से आप चिपका लीजिए। और आप देखेंगी, बिलीव नहीं करेंगी, जब भी आप उस वार्डरोब को खोलेंगी ना उसमें इतनी अच्छी फ्रेगनेंस आएगी ना कि आपको खुद ही बहुत अच्छे से फील होगा कि यार क्या खुशबू आ रही है।
तो I hope दोस्तों।
दोस्तों आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मेरी ज़रूर पसंद आई होंगी, तो पसंद आएंगी तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि कौन से वाले टिप्स आपको सबसे अच्छी लगी।